तो दोस्तों आज है 28 दिसंबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए के करके कवर करते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डिफेंस सेक्टर की दिग्गज company Mazagon Dock ship builder limited share के बारे में। आज की डेट पे ऑब्वियसली मार्केट का सेंटीमेंट काफ़ी बेरिश था, काफ़ी नेगेटिव था, जिसके कारण चाहे वो रेलवे सेक्टर हो, डिफेंस सेक्टर हो, एफएमसी से लेके FMEG, bank Nifty, IT sector, auto sector, हर एक ए टू जेड सेक्टर्स में कुछ ना कुछ कम ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। तो दोस्तों आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद कंपनी के द्वारा एक्सचेंज को कुछ नोटिस इन्फॉर्म किया। आइए देख लेते हैं क्या है मामला। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं वो नोटिस कितने बजे पे आउट हुआ, ताकि आपके मन पे कोई डाउट ना रहे। ये देखिए, ये नोटिस आउट हुआ आज 20 तारीख को शाम के पाँच बज के सैंतीस मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट। एक्चुअली कंपनी को एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला है डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से। ये देखिए, यह है news, PSU majors bag new contract order from defence ministry, stocks in focus on twenty first December. Clear cut यहाँ पे मेंशन किया कि कल यानी ट्वेंटी फर्स्ट को दोस्तों ये शेयर फोकस में होने जा रहा है, और खास करके मैं बोलूंगा शेयर होल्डर के लिए तो बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है। तो देखिए ये आज का न्यूज़ है, Mazagon Dock ship builder and Cochin shipyard, ये दोनों ही कंपनी को दोस्तों एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट मिला है। बट इंडिविजुअल अगर हम बात करें, मझगांव डॉक को सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला। किस बेसिस पे कॉन्ट्रैक्ट मिला और कितना करोड़ का, ये देखिए सोलह सौ करोड़, सिक्सटीन हंड्रेड करोड़ का दोस्तों एक मेगा कॉन्ट्रैक्ट कंपनी को मिला। टोटल सिक्स वेसल जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए दोस्तों मैन्युफैक्चर करने के लिए, जो कि बहुत बड़ी अपडेट है। सोलह सौ करोड़ की कॉन्ट्रैक्ट मिला। और I think कि कल अगर मार्केट का सेंटीमेंट ऑलमोस्ट फ्लैट भी रहा ना, अगर बुलिश ना होके तो भी दोस्तों शेयर काम कर जाएगा, मतलब शेयर में तेजी आ जाएगा। अब जिस बेस में आपकी इसके पहले भी बार बार मेंशन किया था कि देखिए इस टाइप की कंपनी को जितना होके मतलब जितना हो सके बाई ऑन डिप्स में बाई करते जाइए, लॉन्ग टर्म में देखना आपको बेनिफिट जरूर देगा। अब देखिए लोग अक्सर इसमें हमने देखा ओएफएस के चक्कर में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए ओएफएस तो हमने देखा हाल फिलहाल पे एसजेवीएन का भी आया था, हुडको का भी आया था, इरकॉन का भी आया था, कुछ महीनों पहले आरवीएनएल का भी आया था, बट ओएफएस आना प्रॉब्लम नहीं है। ओएफएस तो आया, चलो चला गया, आठ दस परसेंट गिरावट हुआ, उसके बाद शेयर में ऑटोमेटिकली रिकवरी हो गया, क्योंकि कंपनी में अगर दम रहा ना ऑटोमेटिकली रिकवरी हो जाएगा। जिस वजह से मैं बोलूँगा अगर कल अगर कल आपको थोड़ा इसी वैल्यूएशन के आसपास शेयर मिलता है, इसी प्राइस के आसपास जरूर बाई कीजिए, but most of the chance कल एकदम से गैप अप होने का ही सबसे ज़्यादा है। तो ऑब्वियसली आपके पास अगर शेयर है होल्ड करें। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों याद कीजिए, कल सेम टू सेम साढ़े नौ की वीडियो में आपको मेंशन किया था कि आज की डेट में ये जो कंपनी है सालसार टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड, ये कंपनी आज बोनस अनाउंसमेंट करेगा शेयर होल्डर के लिए। तो आज बोनस अनाउंसमेंट किया, वो भी ड्यूरिंग मार्केट में, जिस वजह से शेयर में देखिए बीच में एकदम से स्पाइक किया, अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाया। क्यों? ऑब्वियसली मार्केट का सेंटीमेंट बेरिश था और जिसके कारण शेयर में गिरावट हुआ था। तो देखिए आज शेयर ने total four is to one ratio में बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया, और मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ इसका मतलब क्या। Four is to one ratio में मतलब सपोज आपके पास ये कंपनी का एक शेयर है, उसके साथ आपको चार एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। तो मतलब ये जो एक शेयर है ना अल्टीमेटली बन जाएगा टोटल पाँच शेयर में। तो मतलब आपके पास अगर एक शेयर है वो बन जाएगा पाँच, दो है तो दस बन जाएगा, दस है तो पचास बन जाएगा। बेसिकली आपको इसी रेशियो में बोनस अलॉट मिलेगा। बाकी देखिए अभी तक कंपनी ने कोई भी रिकॉर्ड डेट या एक्स डेट मेंशन नहीं किया एक्सचेंज को। आगे हो सकता है कि नेक्स्ट एक महीने के भीतर भीतर मेंशन कर देगा। तो आप अगर कल बाई करें या दो हफ्ते बाई बाद बाई करें, जब तक ना कंपनी रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट करे तब तक दोस्तों आप चाहे तो बाई कर सकते हो। ऑब्वियसली बहुत ही ग्रोथ सेक्टर है, जिसके कारण हमने देखा चाहे छः महीने की बात करें या लॉन्ग टर्म में जब से लिस्ट हुआ था तब से लेकर अभी तक काफ़ी बढ़िया रिटर्न कमा के दिया शेयर होल्डर को। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों IREDA. तो IREDA को शेयर को लेके बहुत सारे शेयर होल्डर मेरे ऊपर थोड़ा नाराज है कि लास्ट डे मैंने कहा था कि शेयर में तेजी होगा, शेयर में आज लगभग पाँच साढ़े पाँच परसेंट क्रैश किया। तो देखिए बहुत ही सिंपल सी बात है, बहुत ही सिंपल सी बात है कि मार्केट की जो सेंटिमेंट्स है ना उसके ऊपर कोई नहीं है। आज अगर आप देखोगे शुरुआत कहाँ पे हुआ था, ध्यान से देखिए, लास्ट डे क्लोजिंग हुआ था एक सौ बारह रुपये पे, आज शुरुआत हुआ था साढ़े सॉरी एक सौ चौदह रुपये चालीस पैसे पे। तो मतलब गैप ओपनिंग दे दिया था। शेयर का जो सेंटीमेंट था वो तो शुरू में बुलिश था, उसके बाद क्या हुआ देखिए, उसके बाद मार्केट धीरे धीरे ड्रॉप होने लगा, नीचे की तरफ बेरिश सेंटीमेंट क्रिएट हुआ और जिसके कारण हमने देखा शेयर में भी गिरावट हुआ, राइट। तो और जिस वजह से मैं बार बार बोलूँगा कि देखिए पेशेंस की ना अलग एक इंपॉर्टेंस है मार्केट में। सीधी सी बात है, अगर हर किसी के पास पेशेंस होते ना, हर कोई पैसा कमा लेते, हर कोई पैसा कमा नहीं पाता मार्केट में, क्योंकि हर किसी के पास पेशेंस नाम की जो चीज़ है ना वो बहुत कीमती है, वो किसी के पास नहीं होते, बहुत गिने चुने लोगों के पास होते हैं, ठीक है, आरजे सर टाइप की या वॉरेन बफेट सर टाइप की। तो आप देख ही सकते हो आज की डेट में शेयर में गिरावट जरूर हुआ, बट देखिए ये मॉडल लग चुका है बाइंग साइड में दो लाख पचासी हज़ार के ऊपर कल के लिए। और उसके साथ साथ मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसमें डिलीवरी क्यों हो रहा है। डिलीवरी देखिए आज वॉल्यूम भी काफ़ी हेवी था, साढ़े पाँच करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड हुआ। डिलीवरी देखने को मिला दो करोड़ चौंतीस लाख, जहां पे आज से दो दिन पहले इसका डिलीवरी चल रहा था बीस परसेंट, अठारह परसेंट, तेईस परसेंट। आज डिलीवरी देखिए लिटरली शॉक्ड हो जाएंगे बयालीस परसेंट। तो अब बात करें, करे तो करे क्या और कहां तक गिर सकता है। तो देखिए सबसे पहला सपोर्ट जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, जो कि कुछ दिन पहले भी नीचे की तरफ हमने देखा था एक सौ दो, एक सौ एक तक आया था शेयर, वहां से एकदम से बाउंस बैक किया, एक सौ बारह चौदह तक शेयर पहुंच गया था। तो इमीडिएट अगर हम बात करें सपोर्ट लेवल दोस्तों मैक्स टू मैक्स सौ, अगर ये लेवल भी ब्रेक होता है तो नाइन्टी एट, ये एक बढ़िया सपोर्ट लेवल हो सकता है। तो देखिए आपके अंदर अगर वो पेशेंस है, सबसे पहले बार बार बोल रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिए ये शेयर है ही नहीं। आप खुद से पूछिए कि आपके अंदर वो पेशेंस है कि आप पेशेंसफुली इसको पाँच से दस साल होल्ड कर सकते हैं, या आप खुद से पूछिए। आंसर अगर ये रहा जरूर बाई कीजिए इस लेवल पे एक सौ, एक सौ चार, एक सौ पाँच जरूर अच्छी लेवल है लॉन्ग टर्म में, जो कि आपको एक अच्छा ग्रोथ दे सकता है। क्लियर? और कोई डाउट है आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, मैं कमेंट में रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक ऐसा ही शेयर एच एल। तो देखिए एच एल का शेयर तो लगातार ऑब्वियसली मूव कर ही रहा था, ऑब्वियसली एक प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए था, जो कि आज एक मार्केट का सेंटीमेंट भी बेयरिश था, जिस वजह से शेयर में गिरावट हुआ था। अब सवाल ये नहीं, सवाल ये उठता कि शेयर में कहाँ तक गिरावट हुआ। गिरावट के पीछे देखिए ऐसा कोई इंटरनल रीजन नहीं है, कोई खराब न्यूज़ भी नहीं है, नॉर्मली मार्केट की सेंटीमेंट बेरिश था, इस वजह से गिरावट हुआ।
तो शेयर की अगर हम ऑब्जर्व करें तो ध्यान से देखिए, शेयर जो है यहाँ पे जब ऊपर की तरफ मूव किया था लगभग 2550 के आसपास एक बार बेस बनाया था, मतलब यहाँ पे थोड़ा सपोर्ट मिला था, राइट। तो इमीडिएट अगर हम बात करें और ज़्यादा गिरावट होता है जिसका चांस काफ़ी कम है। अगर कल मार्केट का सेंटीमेंट जो है बुलिश रहा या थोड़ा फ्लैट भी रहा, शेयर में थोड़ा गेन हो सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली काफ़ी डिमांडिंग सेक्टर है, काफ़ी डिमांडिंग शेयर भी है। तो जिससे कारण अगर और ज़्यादा नीचे आ गया तो लगभग 2550 आपके लिए भी एक बढ़िया एंट्री पॉइंट साबित हो सकता है। तो यहाँ पे भी मैं सेम बोलूँगा कि आपके पास अगर अगर शेयर है, चाहे IREDA की बात करें चाहे एच एल की बात करें, लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर होल्ड कीजिए। देखना लॉन्ग टर्म में आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। बट शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मैं बोलूँगा आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हो। और एट द सेम टाइम देखिए, जैसे कि IREDA के अंदर भी हमने देखा था मोर देन 40% की डिलीवरी आज की डेट पे देखिए एच एल के अंदर भी वॉल्यूम डिसेंट था, डिलीवरी भी डिसेंट था, बट परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की अगर हम बात करें 41% के ऊपर दोस्तों हमें आज डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला। इसका साफ सुथरा मतलब यह है कि ये जो गिरावट हो रहा है ना, इसका फायदा उठा के जो बड़े लेवल के इन्वेस्टर्स हैं लगातार माल उठा रहा है, सीधी सी बात, ठीक है। तो आप देखिए पेशेंस है या नहीं है वो आप खुद से पूछिए कि आपके अंदर पेशेंस है या नहीं है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है आईपीओस के जीएमपी। शुरुआत करेंगे दोस्तों, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज पाने के लिए। एक एक करके चलिए देख लेते हैं आईपीओस की जीएमपी। बहुत जल्दी बहुत सारा आईपीओ आगे भी ओपन होगा, जैसे कि इनोवा कैप टैप 47% के प्रीमियम चल रहा है। Supreme power equipment NSE NSE SME IPO 76% के प्रीमियम में पहुंच चुका है। उसके बाद trident टेकलैब बहुत जल्दी बाजार पे ओपन होगा, 114% के प्रीमियम। आजाद इंजीनियरिंग आज एक ही दिन पे दोस्तों, पहले ही दिन पे जहां पे सेंटीमेंट इतना बेयरिश मार्केट का साढ़े तीन गुना सब्सक्रिप्शन हो चुका है, 83% के ऊपर प्रीमियम चल रहा है इसका ग्रे मार्केट पे। हैप्पी फॉगिंग की बात करें 51% की प्रीमियम चल रहा है, आज काफी अच्छा रिस्पांस मिला डे टू पे। शांति स्पाइन टेक्स की बात करें लगभग 10% की प्रीमियम। मुफ्ती जींस की बात करें 51% की प्रीमियम। इलेक्ट्रोफोर्स इंडिया की बात करें 10% की प्रीमियम। आर बी जेड ज्वेलर्स आज से ओपन हुआ है, मतलब इसका प्रीमियम कल तक हमने देखा था इसका प्रीमियम नील चल रहा था, फिलहाल 5% की प्रीमियम में चल रहा है ग्रे मार्केट। मुथूट माइक्रोफाइनेंस की बात करें साढ़े छह परसेंट की प्रीमियम काफी कम। मोतीसंस ज्वेलर्स थोड़ा सा ड्रॉप हुआ 141% प्रीमियम, स्टिल काफी हाई है। सुराज स्टेट डेवलपर्स की बात करें साढ़े छः सात परसेंट की प्रीमियम। बेंचमार्क कंप्यूटर सोल्यूशन बाईस परसेंट की premium. Siyaram recycling BSc SME अठहत्तर परसेंट की प्रीमियम। और उसके साथ साथ आइनॉक्स इंडिया आईपीओ बहुत ही जल्द बाजार पे लिस्ट होगा, 69% प्रीमियम में चल रहा है ग्रे मार्केट पे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों astral के ऊपर। astral की दोस्तों शेयर आज शुरुआत में थोड़ा तेजी था, उसके बाद एकदम से ड्रॉप हुआ, ऑब्वियसली मार्केट की सेंटीमेंट की वजह से ऑब्वियसली। तो अभी जो न्यूज़ निकल के आ रहा है एक्चुअली कंपनी की जो प्रोमोटर है ना, अपना एक बहुत बड़ा स्टेक लगभग 885 करोड़ के आसपास ब्लॉक डील के थ्रू दोस्तों यहाँ पे सेल किया है। और जिस वजह से थोड़ा बहुत हमें आज आ, देखा था शुरू में, क्योंकि देखिए बायर्स मिल गया था, अगर बायर्स नहीं मिलता शेयर गिरावट होता, बायर्स मिल गया, बायर्स एक्टिवेट हुआ, जिस वजह से शेयर तेजी हुआ। बट यहाँ पे एनालिस्ट द्वारा मेंशन किया कि शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत वॉलेटाइल हो सकता है, बट लॉन्ग टर्म में एक अच्छा आपको रिटर्न कमा के दे सकते हैं। क्योंकि ऑब्वियसली देखिए आज की डेट में जो सारी कंपनी ना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के ऊपर काम करे, चाहे वो पीवीसी कंपनी हो, एफएमसीजी हो, एफएमईजी हो, देखिए कंपनी को फ़ायदा बहुत मिल रहा है, जो सारे कंपनी जो कि made in India product manufacture कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐस-, ऐसे में देखिए astral आपके लिए एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। तो यहाँ पे भी मैं सेम चीज़ बोलूँगा कि ये सारे सिचुएशन की फ़ायदा उठा के बीओडी स्ट्रेटजी में यानी बाई ऑन डिप स्ट्रेटजी में जरूर दोस्तों थोड़ा थोड़ा करके बाई करते जाना, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी ऑप्शन है। Okay, last and final update दोस्तों हमारे लिस्ट में Infosys लिमिटेड। आज शुरुआत में तो काफ़ी तेजी था, शेयर हमने देखा इवन ऑलमोस्ट एक से डेढ़ परसेंट ऊपर पहुंच गया था शुरुआत में, पर उसके बाद शेयर में गिरावट हुआ। ऑब्वियसली आईटी सेक्टर में भी थोड़ा बहुत प्रेशर था, आईटी सेक्टर भी आज काफ़ी ड्रॉप हुआ। ऑलमोस्ट अगर हम बात करें आज टॉप से लेकर बॉटम तक तीन परसेंट ज़्यादा शेयर क्रैश किया। तो देखिए इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि आज दुनिया का लार्जेस्ट आईटी कंपनी एसेंचर का दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ और रिजल्ट में दोस्तों थोड़ा सा माइल्ड ग्रोथ हमें देखने को मिला, मतलब जितना ग्रोथ एक्सपेक्टेड था मार्केट का उतना नहीं हुआ, बट एक माइल्ड ग्रोथ हमें देखने को मिला, जिसके कारण आज हमने देखा यूएस मार्केट जैसे ही देखिए ओपन हुआ शुरुआत में एकदम से धड़ास के गिर गया, पर उसके बाद थोड़ा रिकवरी हुआ है। बाकी मैं आपको बोलूँगा ये देखिए जो एन एस, अ, क्या बोलते हैं इसे, Infosys की जो एडीआर वर्जन है ना, ये देखिए शुरुआत काफ़ी बहुत ज़्यादा नीचे ओपन हुआ था, बट उसके बाद धीरे धीरे रिकवरी भी देखने को मिला। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो यानी हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट साढ़े दस की वीडियो में कवर करेंगे, कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है, खास करके ये सारे जो एडीआर वर्जन है इसको भी अपडेट मैं आपको दे दूंगा, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना। और Infosys को मैं क्या बोलूँ, अच्छी company obviously blue chip company, तो इस टाइप की कंपनी देखिए लॉन्ग टर्म के लिए जरूर, अ, फायदेमंद हो सकता है, डिविडेंड यील्ड अच्छा है कंपनी का, तो जरूर इसमें बाय ऑन डिप्स में आप चाहे तो बाई कर सकते हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।